नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं रिपोर्टर आनंद आए नजट डालते हैं प्रतावगण जिले की दिन भर की बड़ी खबरों पर लेकिन उसके पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें बेन नोटिफि सुनने के दोरान बिहार विकास खंड के बारो गाउ निवासी स्यूपरसास सरोज ने सिकायती पत्र देते हुए बताया कि हलका लेकपाल असोग जैसवाल ने उनका आयू प्रमान पत्र अलग अलग तिथी में जारी किया था जिस पर डियम ने लेकपाल को निलम्मित करने क का आदेस देते हुए तैसिलदार से इस पस्टी करण मांगा है वही कुंडा के जमिठी गाउं निवासी राज कुमार सरोज ने सिकायती पत्र देते हुए बताया कि वरस 2015 में उनकी मा का निधन हो गया था जमीन वरासत के लिए लेकपाल को कहा गया लेकिन अभी तक जमीन का वरासत नहीं हो सका यही नहीं वरासत के नाम पर हलका लेकपाल पैसे की मांग करता है जिस पर डियम ने लेकपाल कृपा संकर मिस्ट के खिलाब भी निलंबन की कारवाई का आदेस दिया इसके बाद बिहार विकास खंड के सराय बबुईन काशी पुर गाउन युआसी धर्मेंद कुमार मिस्टर ने सिकायत करते हुए बताय कि उनके बाबा रादे स्याम के मृत्य हो चुकी है लेकपाल कानून गो वरासत दर्ज कराने के नाम पर पैसा मांग रहे हैं इस पर डियम ने हलका लेकपाल सुनील कन्नोजिया को निलंबित करने का आदेस देते अदेस धिया डियम के तेवर देख संपूर समाधान दिवस में आए विभागी अधिकारियों में हरकंप मचा रहा वहीं सीविल बार एवं दिबार एसोसियेसन के पदाधिकारियों ने भी ग्यापन सौ पा इस दावरान संपूर समाधान दिवस में कुल 475 सिकायते विवाद चल रहा है आज दिलसाद अहमद पुत्र नूर मुहमद अपनी पत्नी और बच्चों के साथ नवागन सानक छेत्र के बीवियापूर गाउं में अपनी आम की बाग की देख रेक के लिए गए थे जहां पहले से घात लगाए बैठे उनके दबंग भाईयों ने में जान से मारने की धमकी देते हुए भाग निकले जिसके बाद पुरित में घटना की तहरीर नवावगन पुलिस को दी घटना के संबंध में नवावगन साना परवारी अकलेस परताब सिंग का कहना है कि मुकदमा दर्ज कर लिया गया है जल्द ही आरोपियों पर कारवा हो चुकी है मंदिर परिसर में लगे CCTV कैमरे में नकाब पोस्चोर घंटा खोलते साहब देखे जा रहा है मंदिर प्रमध समीत के सदस से पंकर सिंग ने CCTV फूटेज निकलवाने के बाद पुलिस को मामले की तहरीर दी है पुलिस मामले की जाच कर कारवाई किये जाने की बा पीडित महिला ने आरोप लगाया है कि 40,000 की पहली किस्ताते ही परधान पती अपने चम्चो के साथ उसके घर पहुचा और 20,000 रुपयों की मांग की गरीब महिला ने जब पैसे देने समना किया तो परधान पती ने धमकाते हुए कहा कि अगर पैसे नहीं दोगी तो कार के अर्मानों पर पलीता लगाने वाले इस परधान पर क्या कारवाई करते हैं या फिर गरीबों के सोशल का नंगा नाच ऐसे ही चलता रहेगा अगली खबर डियम उफिस से है जहां जिलाधिकारी ने गुंडा नियंतरन अधिनियम की धारत तीन-तीन के तहट कारवाई करते हुए बागराय थानक छेतर के बारों गाउं के विरेंदर उर्फ सोनु यादो, पुत्र पन्ना लाल, लाल गंस थानक छेतर के बैसन का पुर फिर मिलेंगे प्रताबगण जिले की दिन भर की बड़ी खबरों के साथ तब तक के लिए नमस्कार